Hello everyone, welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे एक न्यू लेक्चर में, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं AFSPA को। तो AFSPA क्या होता है? AFSPA का फुल फॉर्म है armed forces special power act, और ये रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी अभी इसको Ministry of Home Affairs के द्वारा नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में अगले छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। तो आज के इस लेक्चर में हम समझेंगे कि AFSPA होता क्या है, इससे संबंधित क्या-क्या विवाद हैं और क्या इसके सामने चुनौतियां हैं, ये क्यों होना चाहिए और क्यों नहीं होना चाहिए, इन सभी को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो मैं थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ यहाँ हमारे इनिशिएटिव्स के बारे में। तो OnlyIAS की तरफ से एक टेस्ट सीरीज जो कार्यक्रम है वो स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें आप डेली बेसिस पर ट्वेंटी एम सी क्यूज़ कर सकते हैं और दो मेंस आंसर प्रैक्टिस कर सकते हैं हर रोज़। इसके अलावा यहाँ फुल लेंथ टेस्ट भी हैं, तो sectional test, full length test, weekly test, ये सब आपको देखने को मिलेंगे। ये हंड्रेड एम सी क्यूज़ वाले टेस्ट हैं। सी सेट के टेस्ट भी इसमें इंक्लूडेड हैं। आपकी कॉपी जो है वो इवेल्युएटेड यहाँ पे की जाएंगी अच्छे तरीके से। मटेरियल आपको सॉफ्ट कॉपी में प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा आपको मेंटरशिप के लिए हर महीने दो जूम की क्लासेस भी प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा हमारा जीएस फाउंडेशन कोर्स भी स्टार्ट हो रहा है दो हज़ार तेईस वाले एस्पिरेंट्स के लिए। इसमें आपको एनसीईआरटी के वीडियोस देखने को मिलेंगे, टेस्ट सीरीज आपको देखने को मिल जाएगी, प्रीलिम्स और मेंस के वीडियो आपको यहाँ देखने को मिलेंगे with test, C SAT lectures भी आपको एवरी संडे प्रोवाइड किए जाएंगे। कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट जो हैं आपके वो भी इसमें इंक्लूडेड हैं और साथ में करंट अफेयर्स का कवरेज भी आपको दिया जाएगा। तो किसी भी कोर्स से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर और साथ में मेल भी हमें कर सकते हैं। और एडमिशन में अगर किसी एस्पिरेंट को एनरोल करना है तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके इन कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं अब हमारे लेक्चर की और समझते हैं कि आखिर AFSPA का क्या बैकग्राउंड है। देखिए, AFSPA जो है ये किन पृष्ठभूमियों में आ रहा है। AFSPA को लाया जा रहा है नाइनटीन फोर्टी टू की पृष्ठभूमि में, जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था और भारत में क्विट इंडिया मूवमेंट चलाया जा रहा था। ठीक है, तो आखिर इस दौर में ऐसा क्या हुआ? देखिए, क्विट इंडिया मूवमेंट जब स्टार्ट किया गया था तो उसके कुछ ही दिन बाद ये मूवमेंट नेतृत्व विहीन हो गया था और कोई भी आंदोलन जिसका नेता ना हो तो वो आंदोलन धीरे-धीरे उग्र हो जाता है और वहाँ वायलेंट एक्टिविटीज़ देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इन्हीं परिस्थितियों में ब्रिटिशर्स के द्वारा इन वायलेंट एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए, इनको बंद करने के लिए एक ऑर्डिनेंस नाइनटीन फोर्टी टू में लाया गया जिसका नाम था armed forces special power ordinance. ठीक है, तो इनका ऑब्जेक्टिव क्या था? ऑब्जेक्टिव ये था कि किसी भी हाल में, चाहे गोली चलाकर हो चाहे अरेस्ट करके हो, आपको ये वायलेंट एक्टिविटीज रोकनी है। तो आर्मी को यहाँ बहुत ज़्यादा पावर्स ब्रिटिशर्स ने दे दी थी।
लेकिन इसके बाद अगर हम बात करें कि आखिर इंडिपेंडेंट इंडिया में ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि आप AFSPA लेकर आ रहे हैं, तो देखिए जैसे ही भारत आज़ाद हुआ 1947 में, उसके कुछ ही सालों बाद यानी कि 1950s में इंडिया में एक बहुत बड़ी समस्या आई। अब ये समस्या क्या है? ये है नागालैंड में इंसर्जेंसी का उदय, है ना। अब ये क्या है? देखिए जैसे ही भारत आज़ाद हुआ ना, नागालैंड के लोग भी अपनी आज़ादी की डिमांड करने लगे। मतलब वो ये नहीं चाह रहे थे कि हम इंडिया का एक स्टेट बन के रहेंगे, वो ये चाह रहे थे कि नागालैंड जो है वो एक स्वायत्त राज्य बनना चाहिए जहां पर उनकी अथॉरिटी खुद अपने नागालैंड का शासन चलाए और वो भारत के अधीन ना रहें। ये उन्होंने मूवमेंट स्टार्ट कर दिया था और धीरे-धीरे ये मूवमेंट वायलेंट हो गया था। इसी वायलेंट मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए हमारी इंडिपेंडेंट इंडिया की गवर्नमेंट ने एक कानून पारित किया जिसका नाम था AFSPA. ओके, और ये कानून कब पारित हुआ था? ये पारित हुआ था 1958 में। अब मैं आपको एक प्रीलिम्स के लिए फैक्ट बता दूं। देखिए जब ये एक्ट पारित किया गया था तो इसको सबसे पहले 7 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में लगाया गया था। और ये स्टेट क्या है, इनके नाम ध्यान रखिएगा। ये है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एंड मणिपुर। इन 7 स्टेट्स में इसको इनिशियली इम्पोज किया जा रहा है। इसके बाद AFSPA होता क्या है, देखिए इसको समझिए। AFSPA एक ऐसा कानून है जो कि पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए बनाया गया है। पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन कहाँ पे किया जाएगा? पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन किया जाएगा उन क्षेत्रों में जो कि डिस्टर्ब हो चुके हैं, ठीक है। अब डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होते हैं, इनकी डेफिनेशन क्या है, उसको भी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन थोड़ा सा वेट करिए और ये समझिए कि आखिर ये कानून हमारी आर्मी को कौन सी विशेष शक्तियां देता है, क्योंकि इसका फुल फॉर्म क्या है, ये कुछ स्पेशल पावर दे रहा है, है ना। तो स्पेशल पावर में पहली स्पेशल पावर क्या है, देखिए अगर ये कानून किसी भी क्षेत्र में लगा दिया जाता है तो ऐसी कंडीशन में आर्मी 5 या अधिक लोगों के समूह को या फिर पब्लिक गैदरिंग को बैन कर सकती है, प्रोहिबिट कर सकती है, उन्हें मना कर सकती है, ठीक है। पहली स्पेशल पावर जो है वो आर्मी को ये दी जा रही है। उसके बाद आर्मी जो है बल का प्रयोग कर सकती है और साथ में एक चेतावनी जारी करके ओपन फायर भी कर सकती है, क्योंकि उनको पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना है ना, तो किसी भी हाल में पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए उनको ये राइट यहाँ इस कानून के द्वारा दिया जा रहा है। अगली बात करें तो इस कानून के द्वारा आर्मी को ये राइट भी दिया जा रहा है कि आर्मी किसी भी पर्सन को अगर उन्हें संदिग्ध पर्सन लग रहा है वो, तो उसको अरेस्ट भी कर सकती है और अरेस्ट करने के लिए कोई वारंट की रिक्वायरमेंट भी उनके लिए नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी एक स्पेशल पावर आर्मी को दी जा रही है। इसके बाद आर्मी चाहे तो किसी भी मकान में जा सकती है सर्च करने के लिए बिना किसी वारंट के। इवन अगर उनको ये अंदेशा लग रहा है कि इस भवन में कोई आतंकवादी छुपा हो सकता है तो उस भवन को ध्वस्त करने की जो पावर है वो भी ये कानून दे रहा है। इसके अलावा आर्मी यहाँ के, यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं, जहाँ पे ये एक्ट इम्पोज हुआ है, वहाँ के लोगों को कुछ फायर आर्म्स रखने से मना कर सकती है। मतलब जो अग्नि वाले हथियार हैं ना, उनको उनको जो है पब्लिक को रोक, पब्लिक को रखने से मना कर सकती है। ये कानून यहाँ पे आर्मी को पावर दे रहा है। इसके बाद देखिए डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होता है, इसको समझें। देखिए डिस्टर्ब्ड एरिया को डिफाइन किया गया है खुद AFSPA कानून की धारा तीन के द्वारा, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, ये डिक्लेयर कर रहा है कि कोई भी ऐसा क्षेत्र जहां पर इंसर्जेंसी हो जाए और जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है उसको सहायता की जरूरत हो आर्मी की, तो वहां पे हम AFSPA को लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद डिक्लेयर कौन करेगा इसको कि डिस्टर्ब्ड एरिया होते क्या हैं, तो देखिए डिक्लेयर करने की पावर जो दी जा रही है वो तीन लोगों को दी जा रही है। या तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे किसी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सकती है, या फिर स्टेट के जो गवर्नर होते हैं वो भी किसी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सकते हैं। इनके अलावा अगर यूनियन टेरिटरी की बात हो तो यूनियन टेरिटरी के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं या फिर प्रशासक हैं वो भी या तो पूरे क्षेत्र को या फिर किसी एक स्पेशल क्षेत्र को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सकते हैं। तो ये होता है डिस्टर्ब्ड एरिया। इसके बाद हम बात करें क्रिटिसिज्म की कि आखिर AFSPA को लेकर क्या-क्या आलोचनाएं भारत में उपस्थित हैं। देखिए आपने भी बहुत सुना होगा कि न्यूज़पेपर में भी आता रहता है कि AFSPA जो है वो एक ड्रैकोनियन लॉ है, ये एक कॉलोनियल पीरियड का लॉ है, ब्रिटिशर्स ने बनाया था क्विट इंडिया मूवमेंट को समाप्त करने के लिए। तो आज भारत की परिस्थितियों में इस कानून की क्या प्रासंगिकता है, ठीक है। तो वही क्रिटिसिज्म्स हम यहाँ पे समझ रहे हैं। देखिए जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है AFSPA को लेकर वो ये है कि AFSPA कानून आर्मी को एक लाइसेंस दे देता है कि आर्मी किसी भी व्यक्ति को मार सकती है, ठीक है। ये बहुत बड़ी समस्या है और ये साथ में आर्टिकल 21 यानी कि right to life and personal liberty का भी वायलेशन है। तो पहली चीज ये आई क्रिटिसिज्म में कि इस कानून को नहीं होना चाहिए, ओके। दूसरी बात क्या हो रही है यहाँ पे, देखिए जो मानव अधिकार के कार्यकर्ता है ना, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, वो क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि AFSPA कानून के द्वारा आपने आर्मी को अनियंत्रित पावर दे दी, ठीक है, जिस पर कोई कंट्रोल ही नहीं है। मतलब आर्मी अगर चाहे तो किसी को भी अरेस्ट कर सकती है, आर्मी चाहे तो किसी के भी घर में जाके वहां पे सर्च कर सकती है, किसी भी चीज को सीज कर सकती है, ओके, और जब चाहे किसी को शूट कर सकती है। तो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट इस आधार पे इसकी आलोचना करते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो तीसरी आलोचना जो आ रही है वो ये आ रही है कि आर्मी केवल और केवल संदिग्ध होने पर भी किसी भी घर को उड़ा सकती है, डिमोलिश कर सकती है, चाहे तो पूरे के पूरे विलेज को उड़ा सकती है, केवल संदिग्ध अवस्था में। मतलब अगर उन्हें संदेह हो रहा है, किसी पे डाउट हो रहा है, तो इस कंडीशन में भी वो पूरे विलेज को उड़ा सकते हैं। अब ये अपने आप में बड़ी गंभीर समस्या है, है ना। तो ये एक प्रॉब्लम आ रही है क्रिटिसिज्म में। उसके बाद यहाँ पे तीसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि अगर आर्मी के द्वारा किसी भी व्यक्ति को मार दिया जाता है, है ना, तो वो व्यक्ति कोर्ट में भी नहीं जा सकता, मतलब आर्मी के अगेंस्ट वो कोई केस नहीं कर सकता, ये कानून स्पष्ट रूप से कहता है, ठीक है। अगर आपको केस करना भी है किसी आर्मी मैन के ऊपर जिसने किसी व्यक्ति को मार दिया हो, तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए होगी, और सेंट्रल गवर्नमेंट आसानी से परमिशन देगी नहीं, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की ही परमिशन से आर्मी ऑफिशियल्स वहां पे लगाए जाते हैं। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने ही आर्मी ऑफिसर्स के ऊपर कानूनी मुकदमा चलाने की परमिशन दे दी, तो ऐसे में अगली बार अगर गवर्नमेंट को कहीं पे आर्मी भेजनी पड़ी किसी डिस्टर्ब एरिया में, तो वहां पे आर्मी जाने से मना कर देगी कि सर आप हमें भेज तो देते हो AFSPA लगा के, अगर हम वहां पे किसी पे गोली चला देते हैं तो फिर आप हमें मुकदमा चलाने की भी परमिशन दे देते हो उस व्यक्ति को कि हमारे ऊपर मुकदमा चल जाए, तो ये तो बड़ी समस्या वाली बात हो जाएगी। तो यही क्रिटिसिज्म यहाँ पे हो रहा है कि आप अगर मुकदमा भी चलाना चाहें ना आर्मी पर्सनल्स पर, तो वो नहीं चला सकते। ये तीसरी बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा क्रिटिक ये भी कह रहे हैं कि ये जो AFSPA कानून है वो टेररिज्म को रोकने में विफल रहा है। ऐसा क्यों है? देखिए, आपने 1958 में इस कानून को पारित किया, उसके बाद भी लगातार जो टेरर ऑर्गेनाइजेशन है वो बढ़ते चले जा रहे हैं। आज भी आप स्ट्रगल कर रहे हैं बहुत सारे टेरर ऑर्गेनाइजेशन को बैन करने की, है ना, लेकिन टेरर एक्टिविटीज थम तो नहीं रही हैं। तो ऐसे में आपका एक्ट जिस उद्देश्य से लाया गया था उन उद्देश्यों को प्राप्त करने में ये विफल रहा है, ये शांति व्यवस्था बना ही नहीं पा रहा है। तो अगला क्रिटिसिज्म ये आ रहा है। देन उसके बाद एक और क्रिटिसिज्म आ रहा है कि यहाँ पे जो डिस्टर्ब एरिया घोषित करने की सरकार की शक्ति है उसे आप किसी भी न्यायालय में चैलेंज नहीं कर सकते। अब ये तो बड़ी अजीब सी बात हो गई। मान लीजिए आप एक जगह पे रह रहे हैं और गवर्नमेंट कल को डिक्लेयर कर दे कि ये जगह डिस्टर्ब्ड एरिया है, और डिस्टर्ब्ड एरिया जैसे ही घोषित होगा वहां पे आर्मी आ जाएगी, गन लेके आ जाएंगे वो सब अपने, और आपको आपके घर में बंद रहना पड़ेगा, आप अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते, क्योंकि चेतावनी जारी हो जाएगी कि जो घर से बाहर निकला उनको गोली मारी जा सकती है, है ना। आर्मी ऐसा कर सकती है, चेतावनी दे सकती है। हमने अभी देखा कि क्या-क्या पावर दे रहा है AFSPA. तो ऐसे में आप अगर चाहें भी ना तो इन ग्राउंड्स पर, मतलब ये जो आपका एरिया में डिस्टर्ब्ड एरिया लगा दिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा घोषित कर दिया गया है, इसको चैलेंज भी नहीं कर सकते कोर्ट में। तो ये बड़ी प्रॉब्लम है। चलिए, तो ये तो बात हो गई क्रिटिसिज्म्स की, लेकिन अब हम बात करते हैं कि भारत में वर्तमान समय में AFSPA की क्या प्रासंगिकता है और आखिर ये क्यों होना चाहिए।
देखिए, सबसे जो इंपॉर्टेंट पक्ष आता है AFSPA को बनाए रखने का वो ये है कि AFSPA जरूरी है देश की एकता और अखंडता के लिए, है ना। अगर AFSPA कानून नहीं होगा तो आप किसी भी डिस्टर्ब्ड एरिया में आर्मी को नहीं लगा पाएंगे, और आर्मी अगर वहां पे नहीं लगेगी तो ऐसे में वहां शांति व्यवस्था कायम नहीं होगी और बहुत बड़ी चुनौती जो है वो भारत के लिए हो जाएगी, ठीक है। तो यूनिटी एंड इंटीग्रिटी के लिए यहाँ आपको AFSPA कानून की जरूरत है। और आर्टिकल 19 के क्लोज 2 में भी आप देखेंगे ना तो वहां साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपकी जो स्वतंत्रताएं हैं उनको देश की एकता एवं अखंडता के आधार पर प्रतिबंधित किया जा सकता है। ओके, तो ये इसका एक बचाव है AFSPA कानून का। उसके बाद दूसरी बात यह है कि AFSPA कानून की जरूरत है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, कानून व्यवस्था को बनाने के लिए, है ना। तो कानून व्यवस्था तभी बना पाएंगे आप जब ऐसे कानून आपके पास होंगे जो आर्मी को ये शक्तियां दे रहे होंगे ताकि वो वहां पे, अ, जो डिस्टर्ब्ड एरिया है वहां जाके शांति व्यवस्था स्थापित कर सके। तो दूसरा पॉइंट ये हो गया। उसके बाद AFSPA कानून की जरूरत है इंसर्जेंसी को रोकने के लिए। इंसर्जेंसी का मतलब क्या होता है, जैसे कुछ लोगों ने हथियार उठा लिए सरकार के खिलाफ, तो ऐसी कंडीशन में उन लोगों को कौन टैकल करेगा? सरकार तो टैकल नहीं कर सकती, उनके लिए आपको मिलिट्री चाहिए होगी, फोर्स चाहिए होगी, और फोर्स लगाने के लिए आपको उन्हें पावर देनी पड़ेगी, तो इसलिए भी AFSPA जरूरी है। तीसरा पॉइंट ये आ जाता है हमारे पास। उसके बाद अगर हम बात करें AFSPA कानून की, तो जो जैसे लोग बोल रहे थे अभी कि AFSPA जो है उसको हटा देना चाहिए, तो जो आर्मी पर्सनल्स हैं, मतलब आर्मी के ऑफिसर्स हैं, वो एक बात कह रहे हैं कि देखिए अगर आपने AFSPA कानून को हटा दिया तो ये आर्मी को डीमोरलाइज करेगा, है ना। और डीमोरलाइज करेगा कि आर्मी अब ये सोचेगी कि अगर हमें वहां पे इम्पोज कर दिया जाएगा और हमने कभी गलती से गोली चला दी किसी इंसर्जेंट पे और किसी सिविल, सिविलियन को गोली लग गई, तो ऐसी कंडीशन में वो सिविलियन हमारे ऊपर केस कर देगा। क्यों? क्योंकि AFSPA कानून है ही नहीं, जो कानून उनका बचाव करता है, अगर वो कानून ही नहीं होगा तो आर्मी पर्सनल का मॉरल तो अपने आप डाउन हो जाएगा ना। वो गोली चलाने से पहले बहुत सोचेंगे। अब इंसर्जेंट को अगर उन्हें मारना है तो उसको भी गोली चलाने से पहले कई बार वो सोचेंगे। तो ये एक बड़ी चैलेंज, अ, जो है आर्मी के सामने बन जाएगा। तो ये इसका एक अगला क्रिटिसिज्म है। Then उसके बाद क्रिटिक्स कह रहे थे कि ये ड्रैकोनियन लॉ है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है इंडिया में। लेकिन अगर हम बात करें इसका मिसयूज अगर कोई कर भी रहा है, है ना, क्रिटिक ये भी कहते हैं कि इसका मिसयूज हो रहा है, तो मिसयूज को रोकने के लिए हमारे पास इंडिपेंडेंट जुडिशरी तो है ही है। और इंडिपेंडेंट जुडिशरी जो है वो किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं होने देती है, है ना, उनके फंडामेंटल राइट का प्रोटेक्ट करती है। तो एक बचाव में ये भी पॉइंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें जुडिशरी का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस पूरे मसले को लेकर, तो देखिए दो केस आपको ध्यान में यहाँ पे रखने हैं। पहला केस है Naga People's Movement of Human Right versus Union of India case 1998। तो ये केस में जुडिशरी ने कुछ पॉइंट्स दिए।
कुछ डिसीजंस दिए। ये डिसीजंस क्या है? सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन इस केस में आया कि देखिए AFSPA सरकार को आर्बिट्ररी पावर नहीं देता, मतलब सरकार किसी भी एरिया को अपनी मर्जी से ऐसे ही मनचाहे तरीके से डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित नहीं कर सकती। ये इसमें पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीजन जुडिशियरी की तरफ से आया। दूसरा डिसीजन क्या दिया यहाँ पे जुडिशियरी ने? जुडिशियरी ने ये बोला, देखिए आप अगर किसी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित करते हैं और वहाँ पे AFSPA को लगाते हैं तो AFSPA एक लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए ही लगेगा, है ना, एक सीमित समय के लिए ही लगेगा। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार AFSPA लगा दिया और चैन से बैठ के छोड़ दिया आपने AFSPA लगा के, नहीं, ये नहीं हो सकता। आप लिमिटेड टाइम तक ही उसको लगाएँगे, फिर उसके बाद समय समय पर AFSPA का रिव्यू करेंगे कि वहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई कि नहीं हुई, कानून व्यवस्था बहाल हुई कि नहीं हुई, और उसके बाद जब छह महीने की अवधि आ जाएगी तो यहाँ पे आपको इस कानून को समाप्त करना पड़ेगा और साथ में रिव्यू करना पड़ेगा कि इसको आगे बढ़ाने की जरूरत है या नहीं है। ठीक है, तो ये एक अगला इंपॉर्टेंट डिसीजन जुडिशरी की तरफ से आ रहा है। Then next decision क्या है? नेक्स्ट डिसीजन सुप्रीम कोर्ट में ये बोला जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये बोला जा रहा है कि अगर आपको डिस्टर्ब्ड एरिया के अंदर कानून व्यवस्था बहाल करनी है तो आप कम से कम फोर्स को यूज करेंगे, कम से कम सेना बल को यूज करेंगे, ताकि उस प्रॉब्लम से इफेक्टिविकल, इफेक्टिकली, इफेक्टिवली निपट सकें। ठीक है, तो ये एक अगला डिसीजन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आ रहा है। Then next decision क्या है? देखिए सुप्रीम कोर्ट यहाँ बोल रहा है साफ-साफ कि देखिए आर्मी पर्सनल्स वो जो हैं उनको भी किसी भी एग्जीक्यूशन के लिए उन्मुक्ति प्राप्त नहीं है, मतलब कोई छूट नहीं है कि आर्मी मैन जो है वो किसी को भी मार दें और उनके ऊपर कोई मुकदमा ही नहीं चलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आर्मी मैन के ऊपर भी मुकदमा चलाया जा सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे बोल रहा है। Then उसके बाद एक और केस है जिसका नाम है extra judicial execution victim families versus union of India case 2016। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन दिया और ये बोला, अगेन वही, अ, जो मैंने अभी पीछे बताया, उसमें साफ-साफ सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आर्मी को जो है वो कोई भी क्रिमिनल कोर्ट से बचाव प्राप्त नहीं है। ऐसा नहीं है कि आर्मी किसी को भी मारे और बच जाए, नहीं, ये यहाँ पे नहीं हो सकता। तो ये केसेस आपको कुछ ध्यान में रखने हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आर्टिकल 34। आर्टिकल 34 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ये क्या कहता है? ये कहता है कि कोई भी ऐसा क्षेत्र जहाँ पर मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया जाएगा वहाँ पे लोगों के फंडामेंटल राइट प्रोहिबिट हो जाएंगे, उन पर प्रतिबंध लगा दिए जाएंगे, ठीक है। अब ये प्रतिबंध जो है ऐसे ही नहीं कि मनमाने तरीके से लगा दिए जाएं, पार्लियामेंट कानून पारित करके ही किसी व्यक्ति के फंडामेंटल राइट को प्रोहिबिट कर सकती है उन एरिया में जहां पे मार्शल लॉ लगाया गया हो, ठीक है। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है, वो ये है कि मार्शल लॉ को हमारे पूरे संविधान में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। ये प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो ये था हमारा पूरा डिस्कशन AFSPA के ऊपर। इसी तरह के और एक्साइटिंग वीडियो देखने के लिए करंट अफेयर्स बेस्ड प्रोग्राम्स में आप जो है एनरोल कर सकते हैं और हमारे और कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो जुड़े रहिए OnlyIAS के साथ। Thank you.